भाई सिक्सटी फाइव परसेंट हाईवेज यहाँ पर नो स्पीड लिमिट वाले हैं, मतलब आप दो सौ, चार सौ, पाँच सौ किलोमीटर जितने मर्जी तेज़ चलाओ। फाइनली भाई लोग इतने दिन बाद घर का खाना, शाही पनीर, कढ़ाई पनीर जो भी कह सकते हो आप, <laughs> और ये रायता, चावल, साथ में रोटी, दाल। Two hundred fifty four rupees per litre petrol है भाई यहाँ जर्मनी में। वो तेरी, वो डीजल है दो सौ रुपये लीटर। वो भाई मारो मुझे मारो, आग लगी पड़ी है यहाँ तो सही में। अभी तक भाई मैक्सिमम एक सौ सत्तर रुपये लीटर भरवाया था, बट आज सारे रिकॉर्ड टूट गए। दो सौ रुपये लीटर डीजल, पचास लीटर डीजल दस हज़ार रुपये से भी ज़्यादा में भाई, ओए होए होए। तो चलो भाई फाइनली नीदरलैंड में एंटर हो चुके हैं हम, और हमारी इस delhi to London road trip की कंट्री नंबर ट्वेंटी एंड अपनी scorpio-n के साथ कंट्री नंबर नाइनटीन में आप सभी का स्वागत है। जर्मनी के फेमस ऑटोबान में मैं और मेरी scorpio-n है भाई, और गाड़ी में ही सोना पड़ेगा। और ये देख रहे हो भाई रात के आठ बज के चौबीस मिनट हो रहे हैं और सामने सूरज निकला पड़ा है बुरी तरह। चलो जी चलो, चेकआउट का टाइम आ गया है। नीचे गाड़ी में सामान रखना है और अभी पास में ही एक सुविनियर शॉप है भाई, वहाँ जाना है मुझे, क्योंकि कल मैं सुविनियर लेने भूल गया। एक्चुअल में लेना था बट इतनी तेज़ बारिश आई, मैंने कल वाले ब्लॉग में दिखाया था कि जा ही नहीं पाया। बाकी कुछ ऐसे नज़ारे हैं भाई अपने होटल रूम से। वो पीछे पार्किंग में गाड़ी खड़ी हुई है सामने, तो गाड़ी में सामान रख देता हूँ। और जो यहाँ का ई स्कूटर चलता है लाइम वाला, उसमें मेरे पंद्रह बीस मिनट बचे हुए हैं, तो उसी में मस्त अपना सुविनियर ले आऊँगा। तीन रातों के लिए total thirty one thousand rupees pay करे थे एंड पंद्रह यूरो पार्किंग के अलग से, जो अभी हमें पे करने हैं। रूम के तो कर दिए थे, पार्किंग के करने हैं। बाकी अभी इतने भारी भरकम बैगों को भाई सीढ़ियों के नीचे, ओ तेरी बैंड बज गई। ओए ये वाला तो हल्का है भाई, इसमें कोई दिक्कत नहीं, आराम से देख रहे हो एक हाथ से। यूरोप में ना भाई आप जितने भी महंगे से महंगे होटल में चले जाओ, लेकिन कोई भी लगेज रखने के लिए बंदा ही नहीं होता। यहाँ टर्की में तो मिल जाते थे, फिर उन्हें हम टिप भी दे देते थे एंड में, बट यहाँ पे तो बंदा होता ही नहीं है, क्योंकि वही है ना भाई, जो ये काम है ना मैन पावर वाले यहाँ पे बहुत महंगे है, सैलरी ज़्यादा है क्योंकि, तो इसलिए इतने भारी भरकम बैग खुद से रगेड़ने पड़ते हैं। और ये पत्थर वाले एरियाओं में तो स्पेशली बैंड बजती है। इतना खतरनाक तूफान आया था भाई, बहुत पेड़ वेड़ गाड़ियों के ऊपर गिरे, शीशे टूट गए, देखना कल वाला ब्लॉग। बट अपनी गाड़ी सेफ थी, क्योंकि इस वाली पार्किंग में कहीं भी पेड़ वेड़ नहीं है, तो भाई स्ट्रीट पे तो अब गलती से गाड़ी खड़ी नहीं करनी है, ऐसे कवर्ड पार्किंग लेनी है, स्पेशली बेसमेंट वाली। यहाँ कोई बड़ा पेड़ होता गिर जाता भाई गाड़ी के ऊपर, तो बैंड बज जाती गाड़ी की, ऊपर से यहाँ रिपेयर भी नहीं होनी थी और इंश्योरेंस क्लेम भी नहीं मिलना था, तो फंस जाते बुरा। चलो जी सामान सारा सेट कर लिया है। बाकी यार एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है पच्चीस जुलाई दो हज़ार तेईस। मैं हूं अभी भाई जर्मनी की कैपिटल बर्लिन में। आप देख रहे हो भाई नमस्ते london road trip का एक और नया episode sponsored by WOW Skin Science. इस ट्रिप पे हम निकले हुए भाई Delhi to London by road अपनी scorpio-n को लेके एक सौ दस दिनों के लिए, जिसमें हम भाई पच्चीस से ज़्यादा कंट्रीज ट्रैवल करेंगे, पच्चीस हज़ार किलोमीटर गाड़ी चला के पहुंचेंगे लंदन you के में। बहुत ही तगड़ी वाली भाई रोड ट्रिप हो रही है और वीडियोज़ भी बना रहे हैं हम तगड़ी तगड़ी। ऐसी सपोर्ट बनाए रखना, तीन मिलियन सब्सक्राइबर जाने से पहले घर। और इस वीडियो में अराउंड सत्तर अस्सी हज़ार लाइक मार देना। बाकी ये खड़ा है भाई स्कूटर, स्कैन करते हैं ऐप को Let's go, फटाफट से सोविनियर ले आऊँ, फिर निकलना भी है क्योंकि आज भाई जाना है एक नई कंट्री और मेरी भाई ड्रीम डेस्टिनेशन कंट्री का नाम है नेदरलैंड एंड सिटी का नाम है एम्स्टर्डम। तो मज़ा आने वाला है, लंबी ड्राइव है इसलिए जल्दी जल्दी काम निपटा लूँ। ये वो एरिया भाई जहाँ पे कल पेड़ गिरा था, ये देखो, और इन्होंने पूरा पेड़ काट वाट के सब कुछ साफ ही कर दिया, रोड बिल्कुल साफ सुथरी हो गई भाई। कल रात की बात है और आज सुबह देख लो क्लीन। वही है भाई, इन कंट्रीज में ना रिस्पॉन्स एकदम से तगड़ा होता है, पुलिस हो, फायर ब्रिगेड हो। अभी भी मेरे पीछे देखो वो फायर ब्रिगेड खड़ी हुई है, मतलब धड़ाधड़ काम कर दिया, पूरी की पूरी रोड साफ हो गई है एकदम मस्त। पता नहीं भाई कौन सी गली में ले आया गूगल मैप, बट यहाँ पे मिल गई है सुवेनियर शॉप सामने ही। मस्त पोस्ट कार्ड्स भी है और अंदर मैग्नेट्स भी होंगे ही। जी हाँ, ये रे मैग्नेट सारे मस्त। अच्छा लग रहा है भाई जर्मनी का ना, पर ये लकड़ी का है या गत्ते का, टूट जाएगा। मेटल में ये सारे यार, मेटल में रंग बिरंगे नहीं मिलते भाई, बड़े प्लेन प्लेन से है। ये देखो भाई बियर की बोतल और ग्लास वाले, ठीक है यार, और कोई समझ नहीं आ रहा। ब्लेड भी हो रहे, यही वाला ले लेता हूँ। अच्छा तो ये भी लग रहा है, बट अगर इसमें जर्मनी लिखा होता ना तो ले लेता। हाँ ये रहा ना, ये मस्त है। चलो जी मिल गया यार, यही वाला फाइनल कर लेते हैं। बर्लिन भी लिखा हुआ है, जर्मनी भी। और कितने का है ये? एक मैग्नेट लोगे तो four point nine nine euro, यानी कि पाँच सौ रुपये। और एक ये सुविनियर वाला ना नोट भी मिल रहा है साढ़े तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये का, साढ़े तीन यूरो। तो अच्छा लग रहा है ये। पोस्ट कार्ड भाई इतने सारे हैं यहाँ पे, बट ये कुछ अजीब गरीब लिखा हुआ है, मुझे चाहिए कुछ सिटी से या कंट्री से रिलेटेड। एक तो ये अच्छा लग रहा है यार, बड़ा मोटा ये वाला तो यार कुछ भी है ही नहीं कंट्री से रिलेटेड, तो बड़े नॉर्मल से पोस्ट कार्ड है, ऐसे कोट्स लिखे हुए सब में। एक यही समझ आ रहा है मुझे तो क्या है, फिर ये भी सही है। चलो अब जल्दी जल्दी है तो जो मर्जी मिल रहा है यही लेते हैं। चलो जी सोविनियर शॉपिंग डन, अब भगते हैं जल्दी जल्दी से और गाड़ी में बैठ के निकल लेते हैं। खाना वाना नहीं खाएंगे क्योंकि दोपहर को ना लंच हमें करना है। अभिषेक की सिस्टर रहती है जर्मनी में ही, एक शहर है कहीं पे, तो वहाँ पे हम दो ढाई बजे तक पहुंच जाएंगे, तो लंच उन्हीं के घर करेंगे। इतने महीनों बाद भाई घर का खाना मिलेगा, होए होए होए, अलग ही एक्साइटमेंट। चलो भाई बैग में रख दिया संभाल के सोविनियर। और इसके अलावा भाई आज ना अपने scorpio-n की टॉप स्पीड भी चेक होने वाली है, क्योंकि आपको पता ही है हम जर्मनी में हैं और जर्मनी के जो ऑटोबान है ना, ऑटोबान का मतलब होता है हाईवे। भाई सिक्सटी फाइव परसेंट हाईवेज यहाँ पर नो स्पीड लिमिट वाले हैं, मतलब आप दो सौ, चार सौ, पाँच सौ किलोमीटर जितने मर्जी तेज चलाओ, कोई पंगा ही नहीं है। तो आज भैया मजा आने वाला है स्कॉर्पियो के साथ। इतनी भी तेज नहीं चलानी भाई कि वैसे रिस्क को नॉर्मल चलाऊंगा, बट कुछ सेकंड्स के लिए एक बार स्पीड टेस्ट हो जाएगी थोड़ी सी, ठीक है। तो चलते हैं। और वो जो हिल होल्ड असिस्ट वाली वार्निंग लाइट आ रही थी ना येलो वाली, भाई वो ठीक हो चुकी है, मतलब उसके बाद से तो आई नहीं अभी तक। अगर आती है तो मैं आपको बताऊंगा। काफी लोग कह रहे थे बैटरी का एक बार निकाल के तार फिर लगा देना, तो इस बार अगर आई लाइट तो वही ट्राई करूंगा, ठीक है। अपनी scorpio-n रेडी है जर्मनी के ऑटोबान्स के लिए। वैसे तो गाड़ी की टॉप स्पीड इसमें मीटर में दो सौ बीस की है, ऑब्वियसली दो सौ बीस जाएगी नहीं, कितनी जाती है वो देख लेंगे।
पे भाई हम फाइनली चढ़ चुके हैं, लेकिन आप ये साइडों में स्पीड लिमिट वाले साइन बोर्ड देखोगे ना, इस पे अभी हंड्रेड किलोमीटर की ही आ रहा है, कहीं पे अस्सी आ जाता है, जैसे ये देखो अस्सी वाला है, मतलब मैक्स टू मैक्स हंड्रेड या एक सौ दस ही जा रहा है। अब आप क्या हो गए, ये क्या बात हुई, जब स्पीड लिमिट है ही नहीं तो फिर स्पीड लिमिट के बोर्ड क्यों लगा रखे। तो मैंने आपको बताया था जो सिक्सटी फाइव परसेंट हाईवेज है ना, सिर्फ उन्हीं में जो है वो नो स्पीड लिमिट है, मतलब आप चला सकते हो जितनी भी तेज, बट बाकी के जो थर्टी फाइव परसेंट हाईवेज या ऑटोबान्स है उसमें स्पीड लिमिट रहती है। तो हमें एक साइन बोर्ड आता है, उसमें क्या है स्पीड लिमिट लिखी होगी, जैसे सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस, और उसके ऊपर ना ऐसे क्रॉस या लाइन लगी होगी। तो उस साइन बोर्ड का वेट करना है, जैसे ही वो साइन बोर्ड आ जाएगा उसके बाद से मतलब जो है वो स्पीड लिमिट हट चुकी है, हम जितनी मर्जी तेज चला सकते हैं। अभी तक तो फिलहाल नहीं आया है वो, यहाँ पे अस्सी सौ ही चल रहा है क्योंकि थोड़ा जाम भी लगा पड़ा है, स्लो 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 चल रही है गाड़ी अभी तो। और जैसे ही आएगा भाई उसके बाद बताता हूँ। और अभी हम जा रहे हैं जर्मनी की एक सिटी है डोर्टमुंड करके, यहाँ से अराउंड फाइव हंड्रेड किलोमीटर है और साढ़े पाँच घंटे दिखा रहा है गूगल मैप। हालांकि यहाँ पे तो दिखाना चाहिए साढ़े तीन चार घंटे, बट पता नहीं क्या रीजन है, हो सकता है गूगल मैप सौ की स्पीड ही मैक्स लेता हो, हालांकि यहाँ पे स्पीड लिमिट नहीं है, वो अलग बात है। खैर देखते हैं कितने बजे तक पहुंचते हैं। सवा बारह निकले हम यहाँ से, मुझे लगा था हम दो ढाई बजे पहुंच जाएंगे लंच के टाइम पे, बट दो ढाई बजे नहीं भाई, साढ़े पाँच छः बजे के बाद पहुंचेंगे। बट फिर चिंता की बात नहीं है, उसके बाद जो एम्स्टर्डम है वो सिर्फ दो ढाई घंटे का ही रास्ता है, तो साढ़े नौ दस बजे तक हम पहुंच जाने चाहिए। और यहाँ पे आपको पता ही है भाई अंधेरा भी दस बजे ही होता है, तो ऐसी टेंशन लेने वाली बात नहीं है कोई। भाई साहब एक सौ साठ किलोमीटर की स्पीड पे चलाना तो छोड़ो, यहाँ पे तो हाईवे ही इतने पतले पतले से हो गए हैं, साठ सत्तर की स्पीड मेंटेन हो पा रही है बस। पता नहीं अब ये कितनी आगे तक जाएगा। देखना जरा जरा सी दो लेन है हमारे पास, उसमें भी एक जगह पे ट्रक चलते जा रहे हैं, एक जगह पे हमारी छोटी सी है लेन में गाड़ी चलती जा रही है। हाँ अब शायद से अलग अलग हो गया है, वो वाला रोड उधर चला गया और हमारे पास प्रॉपर तीन या चार लेन का हाईवे मिल जाएगा। चलो बढ़िया है। बट स्टिल भाई अभी भी स्पीड लिमिट एक सौ बीस की है, वो क्रॉस वाला साइन आया ही नहीं है, तो शायद से और पचास सौ किलोमीटर चलना पड़ेगा फिर आ जाएगा। जर्मनी ना पूरे यूरोप की सिक्स्थ लार्जेस्ट कंट्री है, मैप में भी देखोगे ना भाई बहुत बड़ा सा मैप है। तो यही रीजन है कि बर्लिन से जर्मनी जर्मनी एग्जिट करने में ना हमें लगभग छह सौ किलोमीटर कवर करने हैं। सोचो कितना बड़ा जर्मनी है। सेम ऐसी भाई अगर आप बर्लिन से नीचे जाना चाहते हो फ्रैंकफर्ट या म्यूनिक की तरफ, वो भी भाई छह सौ सात सौ किलोमीटर दूर है। तो पिछली कुछ कंट्रीज जो थी यूरोप की वो तो भाई दो दो तीन तीन घंटे में ऐसे खत्म हो जाती थी और नया देश भी शुरू हो जाता था। बट जर्मनी में ऐसा सीन नहीं है भाई साहब, लंबी ड्राइव है आज की हमारी और थका देने वाली ड्राइव होगी शायद से। उसके बाद फिर बेल्जियम से जब हम जाएंगे स्विट्जरलैंड, तब भी भाई लंबी ड्राइव है, छह सौ किलोमीटर के आसपास है शायद वो भी। तो वो तो बस आज की और वो अगली ड्राइव, यही दो ड्राइव लंबी होने वाली है, बाकी तो सब छोटी छोटी तीन तीन चार चार घंटे में ही मस्त कंट्री चेंज हो जाती है।
बर्लिन से भाई लगातार चार सौ बीस किलोमीटर गाड़ी चला ली है। अभी डॉर्टमुंड सिर्फ नब्बे किलोमीटर रह गया है। थोड़ा सा शरीर अकड़ने लगा था, बट मैंने कहा ब्रेक ले ली जाए भाई, स्ट्रेचिंग ज़रूरी है, वरना मेरा जो स्लिप डिस्क का पेन है वो जाग गया तो फिर बची हुई ट्रिप की ऐसी तैसी हो जाएगी। और भाई साहब स्कैम हो गया सही में हमारे साथ, एक जगह भी वो नहीं आया जहाँ पे स्पीड लिमिट थी नहीं कोई भी। हर जगह मैक्सिमम जो है वो वन थर्टी की गई है, उससे ज़्यादा कहीं नहीं मिला। बट ठीक है भाई, अपनी scorpio-n एक सौ तीस पे भी मस्त चल रही थी एकदम। देखो नो डाउट एस यू वी है, इतनी ऊंची एस यू वी है वो भी, जब भी कंफर्टेबल रहती है, मतलब आप डेढ़ सौ एक सौ साठ पे भी चलाओगे ना इतनी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन एक सौ साठ एक सौ सत्तर के बाद ना वो हो फिर थोड़ा सा ना ऐसे शेक होने लग जाती है और फिर ऐसे दिल भी शेक होने लग जाता है साथ साथ, तो इसलिए इतनी तेज नहीं चलानी चाहिए। बाकी ओवरऑल एक्सपीरियंस अच्छा था भाई, मक्खन हाईवे है, मज़ेदार। आहा, बट वो गलत स्कैम हुआ ऑटोबान वाला कि स्पीड लिमिट ही नहीं है। मेरे ख्याल वो कोई और रूट होगा, इस रूट पे नहीं आया वो एक बार भी। नीचे से भाई साहब ये भी एक नट थोड़ा लूज हो रहा है, इसको अभी तो ऐसे ही कस देता हूँ, बाद में स्क्रू ड्राइवर से अच्छे से टाइट हो जाएगा। मडगार्ड जो है ना वो आगे वाले तो ठीक है, बट पीछे वाले एक्सीडेंट के बाद से काफ़ी लूज से हो गए, लूज क्या टूट ही गए हैं वो तो, वो या तो निकाल ही दो उनको या फिर चेंज करवाना पड़ेगा, निकलवा ही देंगे शायद। बड़ी बड़ी पार्किंग बनी होती है ऐसी हाईवे के साइड में ना, तो ये ट्रक वाले भी जब थक जाते हैं तो यहीं पे ही लगा देते हैं अपना ट्रक आके। देखो लाइन से लगे हुए आगे तक, और इधर गाड़ियों की लाइन है पूरी की पूरी। फ्री पार्किंग होती है, अगर आपको नींद वींद आए तो आराम से गाड़ी लगाओ यहाँ पे और गाड़ी में ही सो जाओ। तो हमने तो बस यही है स्ट्रेच करने के लिए थोड़ा सा ब्रेक ले लिया। अब यहाँ से नब्बे किलोमीटर का रास्ता बचा हुआ है, वन गो में पहुंच जाएंगे। डीजल डलवाना है, वैसे तो सौ की रेंज बची है तो सीधा सिटी में ही पहुंच के डलवाएंगे। चलो ठीक है, ओके जी। ये एक इंडियन फैमिली मिली थी बैंगलोर से। हाँ ओके, लोग मिल जाते हैं भाई सब, स्पेशली जर्मनी में तो काफ़ी इंडियन है।
Faster than the speed of light. And we don't look too guilty. We don't crave too much.
आ ही गया भाई, एक फ्यूल स्टेशन भरवा ही लेते हैं। हवा बहुत तेज चल रही है देखना। जर्मनी के डीजल प्राइसेस मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ लास्ट वीडियो में, पर यहाँ पे तो भाई सब पांच अलग अलग तरह की कैटेगरी है। ये शायद से एक पेट्रोल की एक्स्ट्रा कैटेगरी है, डीजल तो वही है दोनों, एक नॉर्मल और एक अल्टीमेट। हम नॉर्मल ही डलवाएंगे भाई, अल्टीमेट महंगा है तो महंगा, नॉर्मल वाला भी वैसे एक सौ साठ सत्तर रुपये पड़ता है, बट ठीक है अब डलवाना ही है। वो लिखे हुए रेट देख लो, नॉर्मल वाला है भाई साहब टू पॉइंट सिक्स, तो यहाँ तो बहुत महंगा है, दो सौ रुपये है litre, two point six. Ultimate वाला है टू पॉइंट टू नाइन, यानी दो सौ तीस रुपए लीटर डीजल। आग लगी पड़ी है यहाँ तो सही में। टंकी ऑलमोस्ट खाली है भाई, मेरे ख्याल चालीस पैंतालीस लीटर आ जाएगा। भाई साहब देख रहे हो कैसे पैसे बढ़ रहे हैं, ये दस यूरो, ग्यारह यूरो, बारह यूरो, हज़ार रुपये बढ़ रहे हैं एकदम। अभी ना टंकी फुल करवानी पड़ेगी हमें यहाँ पर, भले ही महंगा है, क्योंकि नेदरलैंड यानी कि अगली जो कंट्री है वहाँ पे तो और भी ज़्यादा महंगा डीजल है, काफ़ी सब्सक्राइबर्स बता रहे थे, तो इसलिए यहीं से ही फुल करवा के चलेंगे, वहाँ भरवाने की जरूरत ना पड़े। ताकि अभी तक भाई मैक्सिमम एक सौ सत्तर रुपये लीटर भरवाया था, बट आज सारे रिकॉर्ड टूट गए, दो सौ रुपये लीटर डीजल। चलो जी बस ऑलमोस्ट फुल हो ही गया है, तो लगा देते हैं यहाँ पे। टोटल आया है भाई fifty one point four nine litre, hundred and six euro, पचास लीटर डीजल दस हजार रुपए से भी ज्यादा में भाई। ओए होए होए कसम से भाई साहब, और क्या क्या दिन देखने पड़ेंगे। अभी दो सौ रुपए तो देख लिया, इससे महंगा भी मिलेगा, हालत खस्ता हो गई सही में। बाकी पेट्रोल के रेट देख लो, ऊपर वाले तीन, और जो अल्टीमेट वन जीरो सिक्स है वो two point five four litre, two hundred fifty four rupees per litre petrol है भाई यहाँ जर्मनी में। वो तेरी, और डीजल है दो सौ रुपये लीटर। वो भाई मारो मुझे मारो। तो ये जो नंबर है ना सात, ये मुझे अंदर जाके बताना है और वहाँ पे फिर पेमेंट करनी है उसकी भाई। ये मार्केट है यहाँ की, सर्वेज लिखा हुआ है। कुछ खाने का भी देखूं, खैर खाना क्यों भाई, अब तो पहुंचने ही वाले हैं। मस्त वहां पे जाके इंडियन अपना घर का खाना मिल जाएगा। लेस का पैकेट मिल रहा है भाई साहब three point one nine euro, यानी कि तीन सौ बीस रुपए का। वो भाई बहुत महंगा है रे बाबा ये तो। डीजल की पेमेंट करते हैं और निकलते हैं। सेवन नंबर दस हज़ार छः सौ रुपये कटेंगे भाई साहब अकाउंट से। और यहीं पे वॉशरूम भी बने हुए हैं भाई साफ सुथरे, बट यूज़ करना है तो पैसे लगेंगे। यहाँ तो महंगा है, वन यूरो भाई साहब, सौ रुपये वॉशरूम यूज़ करने के। बाकी स्पेयर पार्ट्स वगैरह मिल जाएंगे आपको, कुछ भी लेना हो, इंजन ऑयल वगैरह, बट हमें ज़रूरत नहीं है भाई अभी इन सब की। वैसे प्रेशर तो बन रहा है यार बड़ी तेज सुसु का, तो चले ही जाता हूँ यार, सौ रुपये देने पड़ेंगे खैर, क्योंकि अभी भी वहाँ पहुँचने में भाई चालीस मिनट रहते हैं, तो इतना तो कंट्रोल नहीं हुआ जाएगा, सौ रुपये दे देने चाहिए वैसे। यहाँ पार्किंग में गाड़ी को खड़ा कर देता हूँ, फटाफट हो जाता हूँ भाई दो मिनट में। देखिए मफिन ले लिया अंदर से थ्री पॉइंट फाइव यूरो का, यानी कि साढ़े तीन सौ रुपये का। और भाई साहब कल तक तो गर्मी थी, लेकिन रात को जैसी बारिश आई है ना, उसके बाद से भाई इतनी तेज़ हवाएं चल रही है, ठंडी ठंडी, वो भी टेम्परेचर भी बहुत डाउन जा चुका है। अब थोड़ा हुडी वुडी पहन के निकलना पड़ेगा, और हुडी है नहीं तो खरीदनी भी पड़ेगी। चलो जी चलो निकलते हैं। रेंज आ गई है भाई पाँच सौ तीन की और नाइन पॉइंट एट की एवरेज दे रही है अभी तो ये फिलहाल दस पे चली जाएगी, कोई नहीं अगर थोड़ा और ढंग से चलाएंगे। लो जी भाई फाइनली पहुंच चुके हैं, सिटी यहाँ से शुरू हो गई है और काफ़ी ना जंगल ही जंगल का एरिया है आसपास। हमें जहाँ पे जाना है अराउंड वन पॉइंट नाइन kilometre है। ये ना इतनी बड़ी सिटी नहीं है और स्पेशली टूरिस्ट तो वैसे ही नहीं आते यहाँ पे, ज़्यादा जगह है नहीं। मेरे ख्याल से डीजल का रेट ना अंदर सिटी में सस्ता होगा, एक बार पता करते हैं फिर भी। एक सौ साठ रुपये के आसपास हो गया यहाँ पर, और वहाँ पर दो सौ रुपये था भाई, चालीस रुपये का फ़र्क आ गया।
A few minutes later.
चलो भाई फाइनली पहुंच गए हैं। और बर्लिन में जितने भी अपार्टमेंट्स वगैरह थे ना वो बाद में रेनोवेट किए गए थे, बट ये जिस जगह पे अभी हम हैं प्रॉपर एक जर्मन घर है। लिफ्ट होती नहीं है ज़्यादातर घरों में ना। अभी हम थर्ड फ्लोर पे है। ये अपार्टमेंट की एंट्री है और ये अपना ऑफिस है, मैं दिखाऊंगा। एंड ये भी देखोगे ना स्टेयरकेस पूरा वुडन है भाई, नीचे बाकी कारपेट बिछा हुआ है। ये देखो भाई साहब इस तरह का है। ये लिविंग एरिया हो गया और डुप्लेक्स टाइप का है तो ऊपर भी है। बाकी ये I guess M E है, स्टोर रूम टाइप, काफ़ी बड़ा एरिया है भाई साहब। ट्वेल्व हंड्रेड यूरोज रेंट है, मतलब इंडिया के एक लाख बीस हज़ार रुपये। तो ये एरिया बर्लिन से ऑब्वियसली सस्ता है। रशिया की तरह यहाँ पे भी यही है भाई, बिल्कुल एंट्रेंस पे ही जो है वो कोट हैंगर लगा होता है। जब भी सर्दियों के टाइम पे बाहर से आओ तो सीधा कोट अंदर उतार के यहाँ पे छोड़ दो। बाकी अंदर की भी वुडन है भाई ये पूरी स्टेयर। ये ऊपर का एरिया है। एक्चुअल में डुप्लेक्स नहीं कहोगे आप, छत वाले एरिया को ही ना इन्होंने वो बना दिया छोटा सा, मतलब समझ जाओ क्या है। तो यहाँ भी लिविंग एरिया, ये चिल जोन हो गया है। इधर देखोगे ये डाइनिंग एरिया समझ लो आप। यहाँ पे भी सोफा कम बेड है, मस्त चिल करना, टी वी लगा हुआ है। ये सारा सामान ओनर का ही है। एक बेडरूम ये है भाई साहब, ये तो बड़ा है काफी, बालकनी भी एंड एक बेडरूम उधर है। थ्री बी एच के है बट लिविंग एरिया और स्टोर रूम बहुत बने हुए हैं, तो मतलब बहुत ही बड़ा एरिया हो गया समझ जाओ। बढ़िया है यार मेरे हिसाब से। और कितना कुछ कलेक्शन रखा हुआ है जो यहाँ के ओनर थे उन्होंने। गेम्स का देख रहे हो, डिस्को हुई भाई भर भर के, play station original so P S two की गेमें रखी हुई है भाई ओरिजिनल वाली, पी एस थ्री की भी है, पी एस फोर भी है ऑब्वियसली। एंड ये देखो भाई हो क्रेजी कलेक्शन भाई साहब। बाकी ओनर रहते नहीं है, ये तीन लोग यहाँ पे रहते हैं इंडिया के, ठीक है उस हिसाब से रेंट। तो रेडियो देखो अभी तक चलते हैं यहाँ पे, और ये वो है वर्किंग है, मतलब आप सुन सकते हो रेडियो पर कौन ही सुनेगा। एंड अपार्टमेंट से बाहर ही एक प्रॉपर ऑफिस बना हुआ है जहाँ पे आप वर्क फ्रॉम होम कर सकते हो। और ट्रेडमिल ट्रेडमिल नहीं साइकिल वाली वो लगी हुई है मशीन। साइज तो भाई काफ़ी बड़ा है ऑफिस का ही, मतलब एक प्रॉपर यूट्यूब स्टूडियो बन सकता है मस्त जगह। फाइनली भाई लोग इतने दिन बाद घर का खाना, शाही पनीर, कढ़ाई पनीर जो भी कह सकते हो आप, <laughs> और ये रायता, चावल, साथ में रोटी, दाल। पनीर तो चलो इतने दिन से खा रहे थे, बट ये वाली जो दाल है ना भाई साहब, ये कहीं नहीं मिलती रेस्टोरेंट में। हर जगह पे दाल तड़का या दाल मखनी मिलती है, बट ये प्रॉपर वाली वो है काली दाल। इसका देखो जीभ लफलफ आ गई पहले ही। खाना खा लिया भाई भरपेट, बट ठंड इतनी ज़्यादा बाहर हो रही है, सत्रह डिग्री टेम्परेचर हो चुका है। यहाँ पे ज़्यादा ठंड है, बर्लिन में भी हो गई थी ठंड, बट इधर इस एरिया में ज़्यादा ही है क्योंकि आसपास इतनी ज़्यादा ग्रीनरी है। अभी भी भाई एक सौ छियालीस किलोमीटर बचा है, डेढ़ घंटे का रास्ता, और दोनों को इतनी खतरनाक नींद आ रही है। तो ऐसी है जो पार्किंग स्पॉट्स बनी होती है, यहीं पे गाड़ी लगा ली और थोड़ी देर पंद्रह बीस मिनट का नैप लेके फिर निकलेंगे। आठ बज चुके हैं, बट सूरज अभी तक देख रहे हो धूप निकली हुई है, साढ़े नौ दस बजे तक पहुंच जाएंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है इतनी। और वो जो स्पीड लिमिट वाले ऑटो बांध थे भाई, उसका तो वेट करते ही रह गए, आए ही नहीं पूरे रास्ते में। अब तो पहुंचने वाले हैं बताओ एम्स्टर्डम। रात को पता नहीं कैसे टेढ़ा मेढ़ा सो गया भाई साहब, गर्दन अकड़ी पड़ी है बुरी तरह। ऑलमोस्ट हमने जर्मनी क्रॉस कर दिया है, एम्स्टर्डम एंटर करने वाले हैं। और ये देख रहे हो भाई रात के आठ बज के चौबीस मिनट हो रहे हैं और सामने सूरज निकला पड़ा है बुरी तरह। मैं भाई कसम से कह रहा हूँ सुबह के साढ़े आठ नहीं है, रात के साढ़े आठ हो रहे हैं, दस बजे रात होती है। यहीं पे भाई सामने वॉशरूम भी है, फ्री ऑफ कॉस्ट वाला है, इतना साफ सुथरा नहीं था बट ठीक है, सुसु कर सकते हैं। बाकी गाड़ी के आगे ना मच्छर मरना कम हो गए है, हालांकि है पर ईरान टर्की जितने नहीं है, जब पहले मरते थे ना ओए होए होए पूरा एरिया हरा हो जाता था। खैर अभी निकलते हैं भाई, मेरे को नींद आ रही है सही में, तो मैं तो नहीं चला पाऊंगा गाड़ी, अभिषेक ही चलाएगा। ऊपर से सर दर्द हो रहा है, गर्दन में दर्द हो रहा है, मतलब नहीं क्या हो गया है आज तो भाई साहब। ऊपर से सुबह पाँच सौ किलोमीटर एक ही स्ट्रेच में, पाँच सौ साढ़े चार सौ जितना भी लगा लो एक स्ट्रेच में चला ली, तो अब कमर की बैंड बज रही है थोड़ी सी, तो सोऊंगा आधा एक घंटा, फिर जाके एडिटिंग वेडिटिंग करके आज जल्दी ही <laughs> टपक जाऊंगा, सुबह उठूंगा सीधा।
तो चलो भाई फाइनली नीदरलैंड में एंटर हो चुके हैं हम और हमारी इस delhi to London road trip की कंट्री नंबर ट्वेंटी एंड अपनी scorpio-n के साथ कंट्री नंबर नाइनटीन में आप सभी का स्वागत है। इतनी जल्दी जल्दी भाई साहब बीस कंट्रीज कर ली हमने इस ट्रिप में, बताओ अभी सात आठ कंट्रीज और बची है, उसके बाद ट्रिप कंप्लीट भी हो जाएगी और गाड़ी के साथ हम वापस इंडिया चले जाएंगे अपने घर। जर्मनी नीदरलैंड का बॉर्डर क्रॉस करने के बाद एम्स्टर्डम अराउंड सौ किलोमीटर के आसपास है, जो कि हम भाई एक या सवा घंटे में कवर कर लेंगे। टाइम देख लो भाई, रात के नौ बज के छः मिनट हो रहे हैं बाहर, लेकिन अभी भी दिन हो रहा है और सूरज जो है वो बादलों के पीछे छुपा हुआ है। तो ये भाई मेरे हिसाब से अराउंड दस बजे के आसपास ही प्रॉपर वाला अंधेरा होएगा। कुछ कुछ जगहों पे बादल है और वहीं वहीं पे बारिश हो रही है। तो जैसी सिटी के अंदर एंटर किए भाई साहब इतनी तेज़ बारिश शुरू हो गई। और उधर की तरफ भी देखो साफ साफ दिख रही है बारिश गिरती हुई कितनी दूर तक। एम्स्टर्डम में हम कोई भी होटल नहीं लेने वाले, अभिषेक के दी और जीजू रहते हैं यहीं पे, तो उन्हीं का जो अपार्टमेंट है वहीं पे रहने वाले हैं। अब जाके देखते हैं मेन सिटी सेंटर से कितना दूर है। देखो वहाँ इतनी तेज़ बारिश हो रही थी, यहाँ रुक गई। चलो राइट जाना। ये देखो भाई साहब हल्की हो गई है बिल्कुल ही। ओ भाई साहब ब्रिज देखना कैसा बना रखा है, ऊपर ही पूरा इलेक्ट्रिसिटी वाली केबल्स वगैरह है जिससे कि ट्रैम चल रही है यहाँ की। और भाई साहब स्ट्रक्चर ही अलग है पूरा टेढ़ा मेढ़ा सा। ओ भाई सही में ऐसा लग रहा है मकड़ी का जाला हो जैसे। एंड ये वाली बिल्डिंग देखो कैसा अजीब सा आर्किटेक्चर है इसका। एंड ये पूरा भाई रेजिडेंशियल एरिया है, यहाँ अपार्टमेंट ही अपार्टमेंट्स है। और लेफ्ट में देखोगे भाई साहब यहाँ पे शिप या फिर वो खड़ी हुई है क्रूज जो चलती है ना, तो ये पूरा पानी है इधर की तरफ। जरा सी खिड़की खोली भाई साहब वैसे कपकपी सी छा गई, इतनी ठंड हो रही है। यार एक ये पार्किंग मिली तो है बट इसका ना ये वाला गेट नहीं खुल रहा क्योंकि दस बजे तक ही एंट्री अलाउड है। तो एक ये भाई साहब है ये हेल्प करवा रहे हैं हमारी एंट्री करवाने में। अगर गाड़ी एंटर हो गई तो बढ़िया हो जाएगा, क्योंकि मेन तो यही गेट है भाई, अगर यही नहीं खुलेगा तो गाड़ी, ओ खुल गया खुल गया, चलो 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 ले आओ ले आओ।
आ जाओ भाई, शुक्र है। हो हो हो, मुझे तो लगा था आज पार्किंग ही नहीं मिलनी। तो अब नीचे जो मशीन है उससे टिकट निकालनी है, बट ये तो दिक्कत है भाई, रात के दस बजे बंद हो जाता है ये वाला गेट, फिर हम हम निकाल ही नहीं पाएंगे गाड़ी। बाकी प्राइजेस देख लो भाई, महंगी है वैसे तो। यहाँ से टिकट ले लेते हैं, लाओ जी लाओ, let's go भाई। चलो जी खुल गई। Okay thank you, thank you so much, bye. भाई ने करवा दी मदद, बढ़िया हो गया। अब ये कवर्ड पार्किंग है भाई, सही है। वरना कल जो मैंने नज़ारे देखे थे ना ओपन में पार्किंग में, क्या हो रखा था, गाड़ियों पे पेड़ गिरे थे, मेरी तो फट रही है बाहर लगाने में, तो इसलिए ऐसी कवर्ड पार्किंग ही चाहिए थी मेरे को, सेफ भी रहेगा यहाँ पे सब। पार्किंग में ही ना भाई इलेक्ट्रिक वाली गाड़ियों के लिए चार्जर लगा रखे, तो ये भी सही है चीज़। चलो जी चलो, गड्डी लग गई सड्डी। यहाँ से अपार्टमेंट भाई एक किलोमीटर है, तो इसलिए अभी मैं एक ही सूटकेस ले जा रहा हूँ, दूसरे की जरूरत पड़ेगी तो सुबह आके ले जाऊँगा, अभी हिम्मत नहीं है घसीटने की। भाई साहब कुल्फी जम रही है बाहर तो, इतनी चिल्ड चिल्ड हवा चल रही है ना, क्या बताऊँ, हुडी खरीदनी पड़ेगी कल तो, बोला तक नहीं जा रहा, इतनी ठंड है। ऊपर से ये पहाड़ जैसा बैग लेके भाई साहब एक किलोमीटर चलना भी पड़ रहा है। आसमान देखना भाई पूरा ब्लू हुआ पड़ा है और काले काले बादल साइडों में।
भाई साहब बारिश की वजह से इतनी ज़्यादा ठंड हो गई ना, हालत ख़राब हो गई है। अगले तीन दिन के लिए ये हमारा रूम होने वाला है। एक बेड ऊपर है, एक मैंने नीचे मैट्रेस लगा लिया। बाकी इस वाले ब्लॉग के लिए इतना ही रखते हैं, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and as always, तीखे रास्तों पर नहीं पड़ना फीका। बाय।